जै शीतला माताय की देश के यशश्वी प्रधान मंत्री जी को मेरा बहुत बहुत प्रणाम है प्रधान मंत्री जी वोड बैंक की राजनीती करने वाले उन्होंने देश को बहुत नुकसान पहुचाया है जैसे ही मोदी दी बड़ा काम देश के लिए करते हैं इनका विरोध का नारा सात्वे आस्वान पे पहुच जाता है पहले हमने देखा था कि ये सबी तीन तलाग का बहुत विरोध कर रहे थे और अब उनिफॉर्म सिविल कोर्ट का विरोध कर रहे हैं जिससे हमारे जो मुस्लिम भाई बहन हैं उनको काफी ब्रहम हो रहा है और वे सब भ्रहमित हो जा रहे हैं कैसे इनको हम समझाएं किरपया अपना मारदर्शन प्रदान करें एक तो मैं आपको बदाई देता हूँ आपने इस सवाल पूछा इस सवाल से मैं पूरा विश्वा से कह सकता हूँ कि आप जमिन से जुड़ी हुई कार करता है लोगों के बीश्व रहकर के लोगों के सुख दुख को जानने वाली बेहन है आप और इसलिए मैं पहले तो आपको बदाई देता हूँ देखिए मुझे लगता है यानि देखिए हमें थोड़ा अध्यान करना चाहिए मुझे लगता है कि जो भी तीन तलाग के पक्षमे बाते करते हैं तीन तलाग की वकालत करते हैं ये वोट बेंग भूखे लोग मुस्लिम बेटियों के साथ बहुत बड़ा अन्याय कर रहे हैं अज़ा कुछ लोगों को लगता है कि पर ये तीन तलाग से तो सिर्फ महिलाओ कोई बात हो रही है तीन तलाग से जो नुक्सान होता है न वो सिर्फ बेटियों को होता ऐसा नहीं है उसका दाइरा उससे भी बड़ा है आप सोचिए बहुत ही अर्मानों के साथ बेटी को शादी करकर के ससुराल भेजा हो और आरदस साल के बाद तीन तलाग कह करके उसको कोई निकाल दे तो उस माबाप का क्या होगा जिसके घर में बेटी वापिस आती है उस भाई का क्या होगा वो भाई, पिता, सब उस बेटी की चिंता में इतने दुखी हो जाते है इसलिए तीन तलाग से सिरफ बेटीों को ही अन्याय होता है इतना नहीं पूरे परिवार तबाह हो जाते हैं माता, पिता, भाई सब दुखी हो जाते हैं और देखिए दुनिया के अनेक मुस्लिम बाउले देश इसका इसलाम से समंध होता है तो दुनिया का कोई मुस्लिम देश तीन तलाग खतम नहीं करता है मुस्लिम बाउले देश जहां पूरी तरह इसलाम राज्य है वहां भी तीन तलाग बंद कर दिया है मैं परसों इजिप्त में था मिस्र में था मिस्र में इजिप्त में 90% से ज़्यादा सुनि मुस्लमान समा जाए और इजिप्त में आज से 80-90 साल पहले तीन तलाग की प्रधा को समाप्त कर दिया हमसे 90 साल पहले अगर तीन तलाग इसलाम का जरूरी अंग है तो पाकिस्तान में क्यों नहीं होता भाई अगर तीन तलाग इसलाम का जरूरी अंग है तो इंडोनेशिया में क्यों नहीं होता अगर तिन तलाग इस्लाम का जरूरी अंग है तो कतर, जॉर्डन, सीरिया, बंगलादेश ये तो सारे मुस्लिम बस्ति वारे देश है वहाँ पर उनको मन क्यों कर दिया मैं समझता हूँ कि मुसल्मान बेटियों पर तीन तलाग का फंदा लटका कर कुछ लोग उन पर हमेशा अत्याचार करने की खुली छुट चाते है यही लोग तीन तलाग का समर्थन भी करते है और मैं जानता हूँ कि इसलिए ही मेरी मुस्लिम बेहने बेटियां मैं जब भी जहां जाता हूँ वो भाजपा के साथ कड़ी रहती है मोदी के साथ कड़ी रहती है बातियों भारत के मुसल्मान भाई बेहनों को भी यह समझना होगा कि कौन से राजनितिक दल उन्हें भड़का करके उनका फाइदा लेने के लिए उनको बरबाद कर रहे हैं आजकल हम देख रहे हैं कि युनिपॉर्म सिविल कोड के नाम पर ऐसे लोगों को भड़काने का काम हो रहा है आप मुझे बताईए एक घर में परिवार के एक सदसे के लिए एक कानून हो परिवार के दूसरे सदसे के लिए दूसरा कानून हो तो क्या वो गर चल पाएगा क्या कभी भी चल पाएगा क्या पिर ऐसी दोहरी विवस्ता से देश कैसे चल पाएगा हमें याद रखना है कि भारत के सम्विधान में भी नागिरिकों के समान अधिकार की बात कही गई है साथियों ये लोग हम पर आरोप लगाते हैं लेकिन सच ये है कि यही लोग मुसल्मान मुसल्मान करते हैं अगर ये मुसल्मानों के सही माइने में हितेशी होते तो अधिकाउस परिवार मेरे मुसलिम भाई भेन सिक्षा में पीछे न रहते हैं रोजगार में पीछे न रहते हैं मुसिबत की जिन्दगी जीने के लिए मजबूत नहीं रहते हैं और सुप्रिम कोट ने बार बार कहा है सुप्रिम कोट डंडा मारती है कह रही हैं कौमन सिविल कोट लाओ लेकिन ये वोट में के भुखे लोग आज जा मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूं अगर आप हमारे मुसल्मान भाई बेहनों की तरफ देखोगे हैं और मैं देखता हूं कि जो हमारे पस्मंदा मुसल्मान भाई बेहन हैं ये वोट में की राजनिती करने वालों ने हमारे जो पस्मंदा मुसल्मान भाई बेहन हैं उनका तो जीना भी मुश्किल करके रखा हुआ है वो तो तबाह हो गए उनको कोई फाइदा नहीं मिला है वेकस्ट में घुजरा करते हैं उनकी आवाज सुनने के लिए कोई तयार नहीं है उनके ही धर्म के एक वर्ग ने पस्मंदा मुसल्मानों का इतना सोशन किया है लेकिन इसको उपर कभी देश में चर्चा नहीं हुई जो पस्मंदा मुसल्मान है उन्हें आज भी बराबरी का हक नहीं मिलता उन्हें नीचा और अच्छूत समझा जाता है इसी समाज में मैं मुसल्मान समाज की बात कर रहा हूँ मुसल्मान भाईयों में जो हमारे पस्मंदा भाई बेहन है जो पिछडे हुए हैं मैं उनकी बात करता हूँ पस्मंदा मुसल्मान मोची होते हैं पिस्ती होते हैं जोगी होते हैं लाल बेंगी होते हैं बटियारा होते हैं मिरासी होते हैं डफाली होते हैं मुकेरी होते हैं मदारी होते हैं जुलाहा होते हैं लंबाई होते हैं बेजा होते हैं बामनिया भी होते हैं छिया होते हैं लहरी होते हैं हलदर होते हैं सिकदर होते हैं कितनी ही जातिया ये सब इतने पिछडे रहे हैं इनके साथ इतना बेदभाव हुआ है भाई यो भेनो इस बेदभाव का नुक्सान उनकी कई वीडियों को भुगतना पड़ा लेकिन भाजबा देश के हर नागरिक के लिए सबका साथ सबका अभिकास की भावना से काम कर रही है आईश्मान भारत योजना ने उन्हें भी स्वास्त सुविदा का हक दिया है पीएम आवास योजना के तहट उन्हें भी अपना पका घर मिल रहा है बीजेपी के कायर करता जब इन तत्यों वर तरकों के साथ मुसल्मान भाई बेहनों के पास जाएंगे तो उन्हें जादा बहतर तरीके से समझाएंगे और उनका ब्रम भी धूर होगा और इसलिए आपने जो सवाल मुझे बेहन जी पूछा है बड़े विश्वात के साथ जाईए और उनके सुख दुख दूर करने के में उनकी कठिनाईयों को दूर करने में एक कार करता के नाते समान ताका भाव से आप प्रयास किजिए जरूर वो आपकी बात मानेंगे समझेंगे भी